हेलो दोस्तों, मैं आज आपको लेके आई हूँ अपनी balcony में और मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने अपनी balcony में कौन-कौन से प्लांट लगाए हुए हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे इस प्लांट से। इसका नाम है क्रोटन। दोस्तों वैसे क्रोटन की काफ़ी सारी वैरायटी आती है, पर ये है लेमन क्रोटन, जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है देखने में। आप देख रहे हो इसमें येलो और ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन है इनकी पत्तियों में, जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। ये प्लांट दोस्तों मैं एक महीने पहले लेके आई थी, जो कि आज भी काफ़ी हेल्दी लगने लग रहा है। टचवुड टचवुड। दोस्तों इसके अलावा मेरे पास क्रोटन का एक और प्लांट है जो कि लिपस्टिक वाला है। वो उसके साइड में से पत्तियाँ रेड है, जैसे इसमें येलो और ग्रीन का कॉम्बिनेशन है, उसमें रेड और ग्रीन का कॉम्बिनेशन है, जो कि बहुत प्यारा लगता है। वो मैंने टेरेस में रखा हुआ है, वो भी आपको ज़रूर दिखाऊंगी। दोस्तों आप एक ही प्लांट से बहुत सारे प्लांट लगा सकते हो। जैसे आप देख रहे हो ये स्टिक है, ये काफ़ी हेल्दी भी है और इसमें पत्तियाँ भी काफ़ी अच्छी आई हुई है, तो इससे एक नया प्लांट और लगाया जा सकता है। जब मैं दोस्तों इससे नया प्लांट लगाऊंगी तो उसकी वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। मैं आपको इसकी मिट्टी दिखा देती हूँ। मैंने इसमें कल ही खाद डाला है, आपको दिख रहा होगा कंपोस्ट ऊपर। अभी अभी मैंने इसमें पानी भी डाला था, इसलिए इसमें नमी भी है। इसमें दिन में दो बार पानी चाहिए होता है। अगर आप चाहते हैं कि क्रोटन प्लांट को कैसे हेल्दी रख सकते हैं, इसकी वीडियो बनाए, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको बताऊंगी कि कैसे आप इसी तरह से हेल्दी रख सकते हो। अब दूसरा प्लांट दिखाती हूँ मैं आपको, इसका नाम है एरिका पाम। एरिका पाम दोस्तों बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट में से एक है और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे इंडोर भी रख सकते हो और आउटडोर भी रख सकते हो। वैसे जो क्रोटन प्लांट था उसे भी आप इंडोर रख सकते हो। दोस्तों ये एरिका पाम मैं शायद आठ या नौ महीने पहले लेके आई थी और आज भी बहुत ज़्यादा हेल्दी है। आप देख रहे हो कितना ज़्यादा हेल्दी है ये पौधा। टचवुड टचवुड। अगर आप चाहते हो कि आप इसकी वीडियो देखो कि मैं इसे कैसे हेल्दी रखती हूँ, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों अगर आपके पास एक एरिका पाम है तो आप उससे काफ़ी सारे Podhe लगा सकते हो। आप इसमें देख रहे हो नई जड़ें निकली हुई है, नई प्लांट निकली हुई है, तो आप इसे अलग अलग पॉट में डिवाइड कर सकते हो, जिससे आप एक ही एरिका पाम से काफ़ी सारे प्लांट लगा सकते हो। अगर आप चाहते हो कि इसे मैं लगा के दिखाऊँ तो आप इसके लिए भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपको लगा के ज़रूर दिखाऊँगी। अब मैं आपको दिखा देती हूँ और कौन कौन से प्लांट लगाए हुए हैं मैंने। अब मैं आपको दिखाती हूँ स्नैक प्लांट। दोस्तों इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। अगर आप जानते हो और अगर आपके पास है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और आपके पास कौन सी वैरायटी है ये भी ज़रूर बताइएगा। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और सबसे अच्छी बात यह है कि ये वायु को शुद्ध करता है, एयर को प्योर करता है और इसकी केयर बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है। ये दोस्तों इंडोर और आउटडोर दोनों ही रखे जा सकते हैं। इसमें और पानी की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, हफ्ते में एक बार पानी दे दीजिए, बहुत है। रेगुलर देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है इसमें पानी। दोस्तों अब ये जो तीन छोटे छोटे पॉट देख रही हो वो मैंने बड़े पॉट से ट्रांसफ़र किए थे, मतलब बड़े पॉट में ये छोटे छोटे प्लांट आए थे तो मैंने इसमें लगाए थे, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी ग्रोथ आ चुकी है इनमें। ये शायद दो या तीन महीने पहले ही लगाए मैंने और आप देख रहे हो तीनों में ही कितनी अच्छी ग्रोथ आ चुकी है।
देखने में भी कितने ज़्यादा खूबसूरत लगने लग रहे हैं। इनके जो दोस्तों पत्ते होते हैं वो काफ़ी मोटे होते हैं और इसलिए इसमें पानी ज़्यादा रेगुलर देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। आपको शायद मैं नहीं दिख रहा हो तो मैं पास से दिखा रही हूँ। इसके देख रही हो आप पत्ते कितने मोटे मोटे हैं, जिसे पता चल रहा है ये कितने हेल्दी प्लांट है। इसकी भी काफ़ी ज़्यादा वैरायटी आती है, पर ये मेरे पास दो ही टाइप की वैरायटी है। यहाँ अभी एक है, एक और है जो मैं बाद में दिखाऊंगी आपको। इस प्लांट में दोस्तों एक बात का ज़रूर ध्यान रखने की ज़रूरत है कि इसमें पानी बिल्कुल ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं देना, रेगुलर तो बिल्कुल भी नहीं देना, वरना ये पौधा बिल्कुल ही ख़राब हो जाएगा। वीक में अगर आप एक बार दे रहे हो तो ये प्लांट बहुत ज़्यादा अच्छा चलेगा। ये बहुत ज़्यादा बूसी हो जाता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा अच्छे ज़्यादा ओवर प्लांट आ जाते हैं इसके अंदर, जिसे आप डिवाइड भी कर सकते हो। जैसे मैंने डिवाइड किया था और मैंने इससे तीन छोटे छोटे पॉट और लगाए थे, जो कि तीनों ही पॉट कितने ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। जब इनमें से नए प्लांट निकलेंगे तो मैं आपको इसकी वीडियो ज़रूर दिखाऊंगी। देख रहे हो दोस्तों सारे के सारे कितने हेल्दी हैं, टचवुड टचवुड। वैसे तो दोस्तों इसमें ज़्यादा केयर की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती, बट इसमें फंगस लगने का डर रहता है, इसलिए इसकी मिट्टी को ज़रूर चेक करते रहिएगा कि कहीं फंगस ना लग जाए, क्योंकि फंगस लगने से पूरा प्लांट ख़राब हो जाएगा। बाकी ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट में से एक है। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ मनी प्लांट। मैं इसको बाहर निकाल के दिखाती हूँ। ये मनी प्लांट दोस्तों इस पॉट में मैंने न्यू लगाया है और इसमें ग्रोथ भी होने लगी है। आप देख रहे हो छोटे छोटे न्यू प्लांट आने लगे हैं, दूसरी तरफ से भी आ रहे हैं। मतलब हमारा मनी प्लांट चलना शुरू हो चुका है। दोस्तों इसमें मैंने कटिंग लगाई थी। अगर आप कटिंग को डायरेक्ट मिट्टी में लगा रहे हो तो मनी प्लांट मोस्टली ख़राब हो जाता है, जल्दी से नहीं चलता। अगर आप इसे पानी में डिप करके रख रहे हो, मतलब बोतल में या किसी ग्लास में मनी प्लांट को डिप करके रख रहे हो पानी में, और उससे जल्दी से जड़ आ जाती है। और उसके बाद अगर आप इसे मिट्टी में लगा रहे हो तो बहुत जल्दी चलता है। जैसे आप देख रहे हो काफ़ी हेल्दी भी है। मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसे आपको इसे पानी में डिप करके रखना है। मैंने इस तरह से काफ़ी मनी प्लांट को प्लास्टिक की बोतल में, कांच की बोतल में रखे हुए हैं, जिसमें भी आप रखना चाहते हो वैसे रख सकते हो। ऐसा कुछ नहीं कि मनी प्लांट कांच की बोतल में ज़्यादा अच्छा होता है या प्लास्टिक की बोतल में, दोनों में ही एक जैसा ही रहता है। देख रहे हो आप काफ़ी कटिंग में जड़ आ चुकी है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, पर सभी में नहीं आई क्योंकि ज़्यादा दिन नहीं हुए इसे पानी में रखे हुए। आई थिंक पंद्रह या बीस दिन पहले ही मैंने इसे पानी में रखा था। इसे मैंने कांच की बोतल में रख दिया और कुछ मार्बल भी डाल दिए ताकि ये देखने में और ज़्यादा खूबसूरत लगे। वैसे आप इसे कहीं भी रख सकते हो, रूम में, किचन में, लिविंग रूम में, जहाँ आपका मन करे वहाँ रख सकते हो इसे। ये देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और पॉजिटिव एनर्जी भी प्रोवाइड करता है।
इस तरह से मैंने मनी प्लांट काफ़ी सारे लगाए हुए हैं। मैं आपको बाद में दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में मनी प्लांट की काफ़ी सारी वैरायटी। अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ एरोहेड का प्लांट, मतलब सिंगोनियम का प्लांट। दोस्तों ये आपको देखने में हल्की सी लीव्स इसकी डल लग रही होगी, मतलब मुरझाया हुआ लग रहा होगा। वो ये इसलिए है क्योंकि ये मैंने कल ही रिपोर्ट किया है। रिपोर्ट करने की वजह से इसकी लीव्स में हल्की सी डलनेस आ चुकी है, मतलब ये हल्का सा झुक चुका है। बट इसकी केयर करेंगे और इसे फिर से रिफ्रेश करेंगे। वैसे दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट में से एक है। आप इसे भी इंडोर रख सकते हो और आउटडोर भी रख सकते हो। इसे पर ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती। हल्की धूप में ये बहुत ज़्यादा अच्छा सफ़र करता है, बहुत ज़्यादा अच्छा चलता है। अगर आप इसे घर में लगाना चाहते हो तो ज़रूरी नहीं कि आप इसे नर्सरी से ही परचेज करो। अगर आपको इसकी कटिंग मिल जाती है तो ये कटिंग से भी लग जाएगा। जैसे आप मनी प्लांट को कटिंग से लगाते हो वैसे ये कटिंग से लग जाता है। और इसे आप इंडोर भी रख सकते हो। इंडोर के लिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट में से एक है और ये साथ में लकी भी है, ये पॉजिटिव एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो ये इंडोर के लिए सबसे अच्छा प्लांट है। अगर आप इसे इंडोर रख रहे हो तो इसे आप एक या दो घंटे के लिए बाहर रख दीजिए, मॉर्निंग की धूप दे दीजिए, जिससे ये खिला खिला रहेगा। अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ नेक्स्ट प्लांट। दोस्तों ये भी स्नैक प्लांट है। एक्चुअली प्लांट को इधर उधर करते हुए कुछ डंडियाँ इनकी ख़राब हो गई थी, मतलब कुछ गिर गई थी, टूट गई थी, तो मैंने इसे पानी में डाल दिया ताकि इनमें से जड़ आ जाए। अगर दोस्तों आपकी भी स्नैक प्लांट की कोई लीव्स इस तरह से अलग हो जाए या ख़राब हो जाए तो आप उसे पानी में डिप कर सकते हो। पानी में डिप करने से ये हेल्दी भी रहते हैं और इनमें जड़ भी आ जाती है। और ये सिंगोनियम का लीव्स है, ये भी अपने प्लांट से अलग हो गया था तो इसे मैंने पानी में डिप कर दिया। अब देखते हैं इसमें से जड़ आती है या नहीं आती। अब हम बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट प्लांट की, वो है तुलसी। तुलसी तो दोस्तों हर घर में होती है, इसलिए हर किसी को पता होगा कि तुलसी की देखभाल कैसे करनी है, मतलब तुलसी को कैसे रखना है। पर दोस्तों मोस्टली हर घर में ना छोटे पत्ते होते हैं, मतलब मेरे भी तुलसी में छोटे पहले छोटे पत्ते ही थे इस तरह से, बट कुछ इसमें एक दो चीज़ डाली और इसकी देखभाल इस तरह से करिए कि बड़े पत्ते हो जाए। और आप देख रहे हो उसका रिजल्ट, बड़े पत्ते आने शुरू हो चुकी है। अगर आप भी जानना चाहते हो कि बड़े पत्ते कैसे आते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं इसके लिए वीडियो बनाऊंगी। मैंने इसमें हल्की हल्की हल्दी डाल दी है ताकि इसमें बैक्टीरिया ना लगे। अगर आपकी भी तुलसी में बैक्टीरिया या कीड़े आने लग जाते हैं, जैसे छोटे छोटे कीड़े आने लगते हैं तुलसी में, तो आप हल्की सी हल्दी डाल सकते हो। इससे बिल्कुल ये हेल्दी भी रहेगा और इसमें कीड़े भी नहीं लगेंगे। अब हम बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट प्लांट जो कि केले का पौधा है। केले का पौधा दोस्तों तुलसी की तरह शुभ माना जाता है, इसकी भी पूजा की जाती है। जैसे हम तुलसी माता की पूजा करते हैं वैसे ही केले के Podhe की पूजा की जाती है। कहते हैं इसमें विष्णु भगवान वास करते हैं, जो कि वीरवार को कथा की जाती है। तो आ, मतलब केले के पेड़, जो केले का पौधा है ये, उसके सामने बैठकर विष्णु भगवान की पूजा की जाती है। तो ये बहुत ज़्यादा शुभ पौधों में से एक है और ये पॉजिटिव एनर्जी भी प्रोवाइड करता है। इसलिए अगर घर में शांति नहीं होती तो आप इस Podhe को लगा सकते हो, जिससे आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी। ये छोटा सा प्लांट है दोस्तों केले का। इसका जो बड़ा प्लांट था उसमें एक न्यू ग्रोथ हुई थी, तो उस न्यू ग्रोथ को मैंने इस पॉट में लगा दिया, जो कि अब काफ़ी बड़ा हो चुका है, काफ़ी बड़ा प्लांट बन चुका है। देखने में कितना ज़्यादा खूबसूरत भी लग रहा है। इसमें भी मैंने कल कंपोस्ट डाला था। केले के Podhe में सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसके बेबी प्लांट को बहुत ज़्यादा आसानी से अलग कर सकते हो और इसका भी बेबी प्लांट बहुत जल्दी भी आ जाता है और ग्रोथ भी बहुत जल्दी से हो जाती है। मैं आपको इसका मदर प्लांट दिखा देती हूँ। यह वो प्लांट है जिसमें से मैंने ये जो छोटा सा बेबी प्लांट था वो मैंने रिपोर्ट किया है। इसके पत्ते भी आप देख रहे हो कि कितने बड़े-बड़े पत्ते हैं इसके। तो दोस्तों आपको मेरी छोटी सी balcony कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपना टेरेस दिखाऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और दिखाऊंगी कि वहाँ मैंने कौन-कौन से प्लांट लगाए हुए हैं। आपको मेरी छोटी सी balcony में कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं दूसरी वीडियो में।